Cup and handle chart pattern. यह पैटर्न एक कप के आकार का दिखाई देता है, इसीलिए cup and handle pattern कहा जाता है। यह chart pattern आपको कभी भी और किसी भी टाइम फ्रेम में देखने को मिल सकता है। यह पैटर्न दो भागों में तैयार होता है। इसमें पहला भाग तैयार होने के लिए मार्केट धीरे धीरे नीचे को जाती है और अपने स्ट्रॉन्ग लेवल के पास आकर कुछ देर ट्रेड करने लगती है और कुछ देर बाद मार्केट में फिर से तेजी देखने को मिलने लगती है। यहां पर आप देख सकते हैं इस वाले पॉइंट से मार्केट फिर से गिरने लगी है, तो यहां पर हम अपना लेवल मार्क कर लेंगे जिसे हम निक लाइन भी कहते हैं। लेकिन इस बार की गिरावट पिछली बार की गिरावट की तुलना में हमें 20 से 25% ही देखने को मिली है और इस बार इस निक लाइन को भी ब्रेक कर दिया है जिसे हम ब्रेकआउट भी कहते हैं। और जब हमें ब्रेकआउट मिलता है तो ऐसा माना जाता है कि मार्केट में फिर से तेजी देखने को मिल सकती है और हम यहां पर डबल कंफर्मेशन के साथ एंट्री बना सकते हैं। और डिटेल में सीखना है तो हमें फॉलो एंड सब्सक्राइब करें।